खोपड़ी एक है, खोपड़ी में मतभेद और सबके खोपड़ी में देवता बसे, इनके बसे परेत।
हाँ। हाँ।
बेटा शरद,
कहिए माँ।
तुम्हारे पापा के गए कम से कम 6 बरस बीत गए और आज तक उन्होंने मेरे पास फोन तक नहीं किए मेरे बेटा।
लेकिन माँ आप अच्छी तरह जानती हैं, आज कई दिन हो गए और भोजन नहीं मिला, और जब मैं अपने कदम आगे के लिए बढ़ाता हूँ तो भूख और प्यास से आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है माँ, मुझसे चला नहीं जाता माँ।
हाँ। नहीं बेटा, अगर इस तरह तुम हिम्मत हार जाओगे तो बता तुम्हारे पापा की मैं कैसे खोज कर पाऊंगी। इसलिए बेटा अपनी हिम्मत छोटी मत करो और चलो तुम्हारे पापा को चल के खोज करती है।
ठीक है माँ, अगर आपकी बात है तो आओ चलते हैं और चलकर पिताजी की खोज करते हैं माँ।
हाँ बेटा, हाँ बेटा चलो।
आओ आगे बढ़ते हैं माँ।
हाँ।
और दुनिया में गरीबी तो इतनी, और दुनिया में गरीबी तो इतनी, भगवान किसी को ना देना। दुनिया में
दुनिया में गरीबी तो इतनी, दुनिया में गरीबी तो इतनी, भगवान किसी को ना देना।
गरीबी तो इतनी, भगवान किसी को ना देना।
दुनिया में गरीबी तो इतनी, भगवान किसी को ना देना।
जब मांगे मिले ना एक दाना, जब
मांगे मिले ना
एक दाना तो मौत किसी को। बड़ी दूर से आया पास रे अब और चलाना जाता है।
बड़ी दूर से आए पास तेरे अब और चला।
नहीं जाता है।
बड़ी दूर से आए पास करे अब
और चला नहीं जाता है।
चिनगारी से निकले आंखों से, चिनगारी से निकले आंखों से भूले को रहा। माँ, अब हमारे कदम आगे के लिए नहीं बढ़ते माँ, और जब मैं अपने कदम आगे के लिए बढ़ाता हूँ तो आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है माँ।
हे भगवान, न जाने हमारे बेटे शरद को क्या हो गया। बेटा शरद,
हेलो हेलो, हाथ में डंडा, हाथ में डंडा, बगल में थैली, कब जाओगी रायबरेली? 11 रुपए के इनाम पार्टी की ओर से धन्यवाद।
जय मां काली, जय गुरु शिवाली। मां काली, ये बच्चे कौन हैं जो कि अचानक हमारी कुटिया के पास आकर बेहोश हो गए हैं? इन्हें होश में लाओ। जय हो, जय हो कमरू कमाचाली, जय मां काली, जय गुरु। बच्चों घबराओ नहीं बेटी, मैं तुमसे कुछ जानना चाहता हूँ।
कहिए मुनिराज जी, आप क्या जानना चाहते हैं?
घबराओ नहीं बेटी। और कहो तुम कौन हो बेटी, और कहो तुम कौन हो, कैसे यहाँ पे आई हो? कहो तुम, कहो तुम हो, कैसे यहाँ पे आई हो, कौन से जुर्म सितम बेटी, कौन से जुर्म सितम की कहो सताई हो, कौन देख कर लगता है भूखे हो कई रोज से, देख कर लगता है कि भूखे हो कई रोज से, मांगने से कहीं बच्चों, मांगने से कहीं एक दाना नहीं पाई हो। बच्चों, तुम कौन हो जो कि अचानक हमारी कुटिया पर आकर बेहोश हो गए? बोलो बेटी,
सुनिए मुनिराज जी,
घबराओ नहीं बेटी, बोलो।
हेलो, ये आ गए देशराज, देशराज शहबाजपुर निवासी है। इनकी।
बतलाऊंगी।
बोलो बेटी, घबराओ मत,
मेरी तकदीर में, मेरी तकदीर में लिखा है गम उठाने को,
ऐसा नहीं कहते बेटी।
मेरी तकदीर में लिखा है गम उठाने को, चली आई चली आई हूँ पत की खबर लगाने को। सारे गुजरात में अकाल का फोहराम मचा, सारे गुजरात में अकाल का फोहराम मचा। पेट के वास्ते, पेट के वास्ते खोजती ठिकाने को।
तो तुम लोग गुजरात के रहने वाले हो।
हाँ मुनिराज जी,
बेटी घबराओ नहीं, तुम अपने पति की खोज करते करते यहां तक आ गई हो, लेकिन बेटी तुम्हारा नाम क्या है?
हमारा नाम सत्यवती है और हमारे बेटे का नाम शरद है मुनिराज।
बेटी सत्यवती, तुम घबराओ नहीं, मैं अभी पता लगाता हूं कि तुम्हारा पति इस समय कहां पर है। जय हो, जय हो कमरू कमाचाली, जय मां काली, जय गुरु शिवाली की। बेटी सत्यवती, कहीं तुम्हारे पति का नाम सरताज तो नहीं है?
वही तो इस अभागन के पति है मुनिराज जी।
बेटी तुम घबराओ नहीं, अब मैं तुम्हें वही भेजूंगा जहां पर तुम्हारा पति हो। तुम वहां पर जाओगी, तुम्हें दो रोटी का सहारा मिलेगा, उसके बाद तुम्हारे पति से तुम्हारा मिलन होगा। लेकिन बेटी तुम लोगों को जाना कहाँ है, ध्यान से सुनो। दक्षिणी दिशा और है चंदन का बाग, और वही नगर, और वही नगर उज्जैन है, जहां निस दिन जले चिराग।
और वही नगर, और वही नगर उज्जैन है, जहां निस दिन जले। देखो सत्यवती, यहां से 20 कोस दक्षिण दिशा में एक चंदन का बाग है और उस चंदन बाग से एक सीधा रास्ता नगर उज्जैन के लिए गया है। तुम लोग जाओ नगर उज्जैन महाराज इंद्रेश के पास, वहां जाकर नौकरी का सवाल करना। महाराज इंद्रेश तुम लोगों को अवश्य नौकरी देंगे, दो रोटी का सहारा देंगे। लेकिन बेटी, वहां जाने से पहले ये लो, इसे हमेशा अपने पास रखना, क्योंकि इस समय सारे उज्जैन में हमारे श्राप का प्रस्तुत छाया हुआ है। हो सकता है कि वहां जाने पर तुम लोगों को कष्ट हो, लेकिन बेटी मुसीबत से घबराना नहीं। जब हमारा श्राप मुक्त हो जाएगा, उज्जैन श्राप मुक्त हो जाएगा, तो तुम्हारे भाग का सितारा चमक जाएगा और तुम्हारे पति से तुम्हारा मिलन होगा। जाओ, जय मां काली, जय गुरु शिवाली, तुम दोनों की रक्षा करो।
हेलो, या गए इंदरपाल, इंदरपाल जी ये सरबाजपुर निवासी हैं। इंदरपाल जी की तरफ से कमेटी के लिए 51 रुपए मिल रहा है, साथ में 11 रुपए इनाम। धन्यवाद।
या मां काली, या गुरु शिवाली, किसी को इतनी भी गरीबी ना दे कि दो वक्त की रोटी भी नसीब ना हो सके। इन बच्चों को इनके मकसद में कामयाब करना। जय मां काली, जय गुरु शिवाली।
हेलो, या गए प्रेमलाल, प्रेमलाल प्रजापति जी ग्राम।
खुश रहो रामसिंह। रामसिंह,
जय हुजूर।
हम दरबार में अपने सिंहासन पर बैठते हैं और तुम अच्छी तरीके से जानते हो कि इस उज्जैन नगर के अंदर
हाँ हुजूर। हाँ हुजूर। हाँ
महाराज इंद्रेश जब से शासन चला रहे हैं, हमने हर फरियादी की फरियाद सुनी है।
जय हुजूर। अवश्य महाराज।
अगर कोई भी गरीब या यतीम हमारे दरबार के शाही दरवाजे पर आता है तो उसे ससम्मान हमारे पास लाया जाए।
हाँ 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 हुजूर। हाँ अवश्य हुजूर।
कौन हो, कहाँ जा रहे हो, क्यों रो रहे हो? महाराज से मिलना चाह रही हो? ठीक है, आप लोग रो मत, सीधे खड़ी रहो, मैं महाराज से पूछ कर आता हूँ, फिर आपको ले चलूँगा, ठीक है?
क्या बात है राम सिंह?
हुजूर, राज दरबार के गेट पर एक औरत और एक लड़का साथ में है, वो रो रहे और आपसे मिलना चाह रहे हुजूर। हाँ हाँ,
उन दोनों को सम्मान के साथ राज दरबार ले आओ।
अवश्य हुजूर, आओ आओ।
देवी, इतनी दयनीय स्थिति और ऐसी दीन दशा हमारे उज्जैन के अंदर, ये बताओ देवी जी, आप रहने वाली कहाँ की हैं और आपके साथ जो बच्चा है ये कौन है? देखने में तो आप किसी अच्छे खानदान से लगती हैं। देवी जी, तो देखने में तो लगती हो कोई परी। देवी, देखने में तो लगती हो कोई परी। देवी जी ये बताओ कि तुम कौन हो? देखने में तो लगती हो कोई परी। देवी जी ये बताओ कि तुम कौन हो? देवी, पतिव्रता नारी लगती तुम सकल सूरत से, पतिव्रता नारी लगती हो तुम कामिनी। सच बताओ मुझे आप कौन हो?
देवी, ऐसी दयनीय स्थिति आपकी, आप कहाँ की रहने वाली हैं, आपका नाम क्या है और देखने में एक अच्छे खानदान से आप लगती हैं और आपके साथ जो बच्चा है कौन है, आप हमें विस्तार से बताएं। जो भी संभव मदद होगी महाराज इंद्रेश आपकी हर संभव मदद करेंगे।
सुनिए महाराज, मैं अभागिनी हूँ चतराणी गुजरात की। हाँ महाराज, मैं अभागिनी हूँ चतराणी गुजरात की। मेरे पति 6 बरस से है गुम हो गए, आज तक उनका कुछ ना पता चल सका। आज तक उनका कुछ ना पता चल सका। जिंदगी के सभी सुख खत्म हो गए आज।
देवी जी,
हाँ महाराज, हमारे पति परदेश पता करते थे।
आप गुजरात की रहने वाली एक छत्राणी नारी हैं और आपका नाम
सत्यवती,
सत्यवती है और आपके इस बच्चे का नाम,
मेरे बेटे का नाम शरद है महाराज।
आपके इस बेटे का नाम शरद है।
हाँ महाराज,
आपके स्वामी 6 वर्षों से लापता हैं और आज तक उनकी कोई खबर नहीं आपको मिली।
कोई खबर नहीं आई महाराज।
देवी जी सुनो, आपके स्वामी को तो मैं नहीं जानता कि वो कहां हैं, लेकिन आप दोनों के लिए आप बताएं, आप चाहते क्या हैं, हमसे कौन सी उम्मीद लेकर आप हमारे राज दरबार आए हैं, हमें बताएं।
महाराज, हमने आपका और आपकी राज का नाम बहुत बड़ा सुना था, लोग कहते थे जो कोई रात दरबार जाता है कभी खाली पेट वहां से वापस नहीं आता।
हाँ
महाराज, मैं आपके रात दरबार यही सोच कर आई हूँ, अगर आपके रात दरबार में मुझे कोई छोटी मोटी नौकरी मिल जाए ताकि मैं अपना जीवन व्यतीत कर सकूं, साथ साथ अपने बेटे शरद के भी जीवन व्यतीत कर सकूं।
देवी सत्यवती,
हाँ महाराज।
आप किस उम्मीद के साथ इस उज्जैन राज्य में आई हैं?
हाँ महाराज,
आपकी उम्मीद कभी भी बेकार नहीं जाएगी। देवी सुनो, आज से दोनों को नौकरी दे दिया। देवी सत्यवती और बेटे शरद,
हाँ महाराज।
सुन रही हो ना? आज से दोनों को नौकरी दे दिया और काम खाना बनाने का करना पड़े। तेरा बेटा सिपाही, तेरा ये लाल, तेरा बेटा सिपाही हो दरबार का, तेरा बेटा सिपाही हो दरबार का, नौकरी इसको देवी, हमने तुम दोनों को नौकरी दे दिया। आपको हमारी पाकशाला में भोजन बनाना है। भोजन बना के पूरे राज दरबार के हर कर्मचारियों को पहुंचाना है, हमारी महारानी को पहुंचाना है, हमें पहुंचाना है। और उसके पश्चात आप बचे हुए भोजन को हमारे कैदियों तक पहुंचाएंगे, जो हमारे कारागार में हमारे कैदी बंद हैं, आप उन तक भी भोजन लेकर के जाएंगी। और आपका बेटा आज से हमारे इस राज दरबार में सिपाही की नौकरी करेगा और इसकी ड्यूटी राजमहल के गेट पर होगी।
ठीक है महाराज, आज आपने माँ बेटे को सहारा दिया, मैं सहारे को जीवन भर नहीं भूलूंगी महाराज, जीवन भर नहीं भूलूंगी।
नहीं देवी, यह उज्जैन नगर हमारे भगवान शिव महाकालेश्वर का राज्य है। इस उज्जैन का राजा भले हुए, लेकिन हमारे इस राज्य के अंदर कोई गरीब, कोई यतीम कभी नामुराद होकर वापस नहीं जाता। जाओ रामचंद्र, देवी सत्यवती और बेटे शरद को ले जाओ, इन्हें स्नान करवाना और उसके बाद इन्हें पाठशाला दिखा देना, सिपाही की वर्दी शरद को दे देना और फिर हमारे पास ले आना।
हेलो, या गए मान्य हमारे भाई साहब चंदन, चंदन जी इसी गांव निवासी हैं। राइटर महोदय ध्यान दें आप, चंदन जी इसी गांव निवासी हैं गद्दीपुर। चंदन जी की तरफ से कमेटी के लिए 500 रुपये मिल रहा है। चंदन जी की तरफ से कमेटी के लिए इसी गांव निवासी हैं, 500 रुपये मिल रहा है और हम लोगों के लिए 21 रुपये के नाम पार्टी कोर्ट से धन्यवाद।
अब हम चलते हैं, थोड़ी देर अपने राजमहल में विश्राम करते।
क्या बताऊं, मैं उस हरामजादे के पास गई और उस हरामजादे ने मेरी बातों को इंकार कर दिया और आज वो हरामजादा जेल की सलाखों में सड़ रहा है। अब मैं क्या करूं? कसम हमारी जवानी की, कहां जाऊं ये जवानी लेकर? अरे राम सिंह, आओ आओ, खुश रहो। राम सिंह,
जी राजमाता,
मैं तुम्हें किस लिए बुलाई हूं?
बोलिए राजमाता।
मैं आपको इसलिए बुलाई हूं, आज मुझे
हाँ हाँ,
एक नौजवान की जरूरत है,
नौजवान ताकतवर, हाँ हाँ खूब बली,
ताकतवर हो। अरे कम से शरीर बॉडी बिल्डर हो।
हाँ फुल।
कोई तुम्हारी नजर में है?
अरे राजमाता, आजे हम देख के आए हैं, वही एनटीपीसी ऊंचा हार के लगे, हाँ बड़े वाले नहर माँ, तेरी की वह नौजवान, बड़ी मोटी मोटी वही की टांगे, अरे बाप रे वह मुर्रा है सिंह, और इतनी लंबी पूंछ, मारे डुब्बी सर से जाए।
अच्छा अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा,
उधर से मारे टुप्पी सर।
हराम जादे, कहीं इंसान के सींग और पूंछ होती।
राजमाता आप ही तो कहो, हम तो सोचन कौनो हरवाही जोते का है और है भी भैंसा चाहिए,
हाँ, मुझे बुग्गी चलाना है हराम जादे।
हमका का पता भाई।
अरे मुझे नौजवान युवक यानी इंसान की जरूरत है।
हाँ हाँ। अरे राजमाता आपको मालूम नहीं है, इस राज दरबार के अंदर हमसे अच्छा, हमसे नौजवान हट्टा कट्टा कौनो पहलवान है नहीं ना।
अच्छा तो राम सिंह, आज रात दरबार में समझ लो कि तुम्हारी फांसी हो।
और क्या। हाँ हाँ।
क्या हुआ?
राजमाता हम मरेगा बहुत डराई थे, हमें नान नान लड़कवा है उनका पाली को हम मरेगा बहुत डराई थे।
अच्छा,
अगर हमका मारो ना तो हम आपका रास्ता बताई।
और तेरी औरत कहाँ चली गई? तू बच्चे को पालता है।
अरे राजमाता नहरिया मेहरिया बिजली और मौत बिक्री का कौनो ठिकाना नहीं ना राजमाता।
अच्छा चलिए बताइए नौजवान को।
राजमाता मगर हमका मरवायो ना।
नहीं नहीं, तुझे कोई नहीं मारेगा, बोल।
राम मिलन
अच्छा नौजवान है क्या?
या गए नहीं, या गए गुताकी माँ को, या गए राम मिलन जी। राम मिलन जी इसी गांव निवासी हैं, गद्दीपुर। राम मिलन जी की तरफ से कमेटी के लिए 500 रुपये मिल रहा है और हमारे आने जाने के लिए वही बिजली वाला बिल मिल रहा है।
अच्छा अच्छा किराया। बोलो राम सिंह, तुम्हें कुछ नहीं कहेगा कोई।
राजमाता आप यह समझ लो, अगर हमका फंसा दे हो तो समझो हमारी जिंदगी खत्म, हमारे लड़कन बच्चन का खत्म।
अरे तेरा दिमाग तो नहीं खराब?
अरे राजमाता जी घबरा तो बड़कन का काम है भैया।
अरे राजमाता मैं हूं, मेरी हुकूमत चलती है, तुझे कौन फंसाएगा?
हाँ हाँ राजमाता इतना ध्यान रखो।
नहीं।
पहले आप कसम खा के कहो कि राम सिंह तुम्हें 100 गलती माफ कर दे आप।
राम सिंह, मैं कसम खाकर कहती हूँ, तुम्हारी 100 गलती माफ।
हाँ आओ का हमारी तो हम मरी राजमाता ना मरे। अरे अपने सर पर हाथ धर के कसम खाओ राजमाता।
अपनी राम सिंह, सुबह का टाइम है, मैं अपने सर पे हाथ रखकर कसम खाती हूँ कि तेरी 100 गलती माफ।
हाँ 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 हाँ। आई मेरी रानी।
अरे बस आपने ना, अरे राजमाता पहले हमारी बात समझ लियो, आपने हमको माफ कर दिया 100 गलती, तो हमने कहा अरे मेरी रानी जी आपके पास आप हमको मार के दे दे।
नहीं हो। अच्छा, अरे मैं तेरी बात समझ नहीं पाता।
राजमाता हमका भाई उधेल के धर दो, आगे हमका कौन रत्ता पार।
हाँ? नहीं नहीं नहीं, अब कुछ नहीं होगा, जल्दी बोल।
अब मारियो ना, 100 गलती माफ।
नहीं मारूंगी, माफ है सौ गलती।
आए मेरी दैया कुछ नहीं।
अच्छा हाँ बोल।
राजमाता देखो जो अपने मंत्री साहब है ना,
हाँ अच्छा, वो दाढ़ी वाले।
दाढ़ी वाले,
राम सिंह, तेरा दिमाग नहीं कंप्यूटर है
हाँ हमारा दिमाग नहीं स्कूटर है।
बोलते हैं।
राजमाता हम पढ़े लिखे पास लिखे भी है साफ हन।
लेकिन राम सिंह, उनका कमरा कहाँ है? मैं उनका कमरा भी नहीं जानती हूँ, मुझे कौन पहुंचाएगा वहां पे?
राजमाता, राजमाता वहां तक हम पहुंचाएंगे, मगर हमारे लड़कन बच्चन तक की जिंदगी आपके हाथ।
अरे ठीक है ठीक, कुछ नहीं होगा, खड़े हो।
राजमाता देखो वहां तक पहुंचने में तो समय लगेगा जरूर, अगर आप कुछ जैसे मनोरंजन सुनावत चलो तो दिल भी बहल जाएगा, पहुंच जाएंगे।
अच्छा चल
सुनाओ सुनाओ राजमाता।
चलो ठीक है फिर।
हाँ बोलो,
राम सिंह, मैं तो अपने बुढ़े से परेशान हूं, खुईसट, अपने खुईसट भतार से।
क्या बात है राजमाता। हाँ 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 हाँ,
अब मैं क्या करूं, थोड़ा मजबूर हूं।
क्या बात है, कह डालो, बोलिए।
कहना राम सिंह, और मैं क्या करूं राम, मुझे बुढ़ा मिल गया। मैं क्या करूं राम, मुझे सब तो गए बाजार, मेरा बुढ़ा भी चला गया।
क्या बात है,
सब तो गए बाजार, मेरा बुढ़ा भी चला गया। सब तो लाए फूल, बुढ़ा जो भी लेके आ गया।
क्या बात है।
मैं हो गई बर्बाद, मुझे बुढ़ा।
आज मेरी 2 दिन की छुट्टी पूरी हो गई है और जैसे ही सुबह होगी तो हमें राजमहल पहुंचना जरूरी है। तो हम अपने कमरे में सुबह होने का इंतजार करेंगे।
राजमाता, आप इतने समय वो भी हमारे कमरे में? रानी माँ, हम आपसे कुछ जानकारी चाहते हैं। सुने राजमाता।
अरे कष्ट आने का कैसे,
महारानी जी।
अरे कष्ट आने का कैसे, अरे किया आपने कष्ट आने का कैसे, कष्ट आने का कैसे किया आपने, बुला भेजा न करे, बुला भेजा न करे, से क्यों आपने बुला भेजा। तो आपकी खिदमत में हाजिर ये खादिमदार है और सर कटाने के लिए हर तौर से तैयार है, और हुक्म जल्दी खुलासा करो सामने, हुक्म जल्दी खुलासा, हुक्म जल्दी खुलासा करो सामने, अब बुला भेजा न करे से क्यों।
हमारे मेला मालिक से कहना है कि अगर अब लाइट आ जाए तब भी और पहले जो मैं कहूँ गौर फरमाइए, पहले जो मैं कहूँ गौर फरमाइए, इस मायूसी पे थोड़ा तरस खाइए। उठ गया साथ विश्वास है ईमान से।